नमस्कार बहिए मोहनलाल जी मैं आपको स्वागत करता हूं कल्पतरू जो हम लोगों का क्लिनिक है आयरवेद का बंगाओं गराम बंगाओं में और आप सबसे पहले जब आप हमारे पास यहां पर आये थे तो उस दिन आप को क्या-क्या तकलीफ थी वह थोड़ा सा बता दें जी सर पेट में तकलीफ थी कमजूरियां बहुत थी चल फिर नहीं सकर रहा था उल्टियां हो रही थी यह टूटा लगी बंद है अच्छा तो यह आपका नागपुर का रिपोर्ट भी देखा था तो उसमें यह दिखाए देता है कि आपको पैंक्रेटाइटिस की सीवियर पैंक्रेटाइटिस की सिकायत हुई थी और उसका आपका काफी इलाज अंग्रिजी जवाई पद्धिती से हुआ जिसे के आपको अंशिक तोर पे लाव हुआ लेकिन सिम्टम्स आपके जैसे के तैसे बहुत साधित थे और वो बार-बार हो रहे थे और इतिहास आपका यह यह मिलता है कि आप काफी शराब पीते थे पहले जिसकी आपने अभी त्याग कर दियो भगवाल की कृपा से तो अब यह बताए आपके अब आपको कित्ता परसेंट आराम हो गया है जी सर अब मुझे तो 60 परसेंट आराम है आयरुबेरिक दवा से तो यह मुहलाल जी प्रिदन कर रहा था कि यह जो मुहलाल जी है इनके साथ में हमारा बड़ा अच्छा एक इंडरेक्शन हुआ है और यह काफी ज्यादा बीमार थे बहुत दुर्बल इनका शरीड हो गयता है जैसे आप अभी भी लेकर रहे हैं कि इनका मसल वेस्टिंग बड़ी भारी मातरा अब हुई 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 पड़ी है धातु क्षय जिसको हम लोग आईरवेद में कहते हैं रसरक्तमान समीत बच्चास्ति शुक्रों सातो धातुओं का क्षय हुआ पड़ा है लेकिन अभी यह काफी तेजी के साथ इंप्रूव कर रहे हैं और ठंड के दिन में और भी सारथ यह लोग आटों से आये थे तब और यह खुद भी ठीक से चलने फिरने में भी उतनी समर्टता नहीं थी तो आयरवेद के सित्हांतों के द्वारा ही हमने चिकिस्टा करी है और कहीं से भी हम इसको यह कहते हैं कि कोई चमतकार यह जादू टोना नहीं है बलकि यह एक प्रकार की चिकित्ता पद्दती है यह विज्ञान है और अपने आप में ऐसा ग्यान है जिसको नहीं समझ पाने के कारण बहुत से लोग तथाकतित जो साइंटिस्ट है और मैं तथाकतित इसली कहा रहा हूं कि वह पूरी तरह से जारेंगे तो फिर सही विज्ञानी हो जा जारूर प्रशन आता है कि अगर आइरवेद इतना अच्छा है तो बहुत सारे मरीज आइरवेद में क्यों नहीं आते लेकिन उसकी एक बज़ा यह भी है कि सारा का सारा प्रचार सिस्टम सारा का सारा और तातकालिक तोर पे और इमर्जेंसी की जो चिकित्सा एलोपेटिक में मौडन मेडिसी में अवलेबल है उसको मैं भी उसका प्रशन सकूंँ और इमेडियेटल अगर आपको बहुत कुछ हो रहा आप एकसिडेंट हो गया है आपको एकडम इमर्जेंसी बन गई है आपको आटक आई गया है आपको कोई बहुत बड़ी तकलीफ एकडम से आ ग बिल्कुल एक पकी बात समझ लेनी पड़ेगी या आपको आईवीद की दिशान में यात्रा करनी पड़ेगी और अगर आप देखेंगे मैंने कई अभी एक पेशेंट के से मैं और वीडियो बनाऊंगा बताऊंगा आपको कि हाइपो थायराइड पहले माइगरेन हुआ फ कहीं सिप्टोमेटिक ही सारा का सारा बहुत ज्यादा तर लाइफ स्टाइल डिस्जिस के मामले में चलता है कुरोनर के उपर भी मैंने बहुत अच्छा करी बहुत अन्वावी लीए मैंने कई पेशेंट को इलाज किया मैं उसके बारे में भी आपको सूचना दूंगा और समय उसके लिए अभी मुझे लगेगा मैं तुरह डाटा कर रहा हूं और जितना हो सके मैं उसको आपको शीगरी ही बजानकारी प्रदान करूंगा बहुत बहुत आपको धन्यवाद और भया मोहनलाल जी आप भी धन्यवाद दे जीजिए सबको नमस्कार कर लीजिए मोहनल मोहनलाल जी के विश्वकर्मा के बेटे का भी जिसको के हर दो मेहने में में बिडाल पॉजिट्व त्री ट्वेंटी तक के डिलूशन में हो जा रहा था उसको हम लोग ने अभी ठीक किया है वह अच्छा हो गया मोहनलाल जी जी तो देखिए उसमें भी हमने कुछ नहीं कि होती है तो मैंने तो वह क्या करता था कि बचा हुआ सारा खुदी खा जाता था तो मैंने उससे कहा के बेटा यह कभी कभी खाने की चीजें तो लोगों को खिला और लोगों को भी बताओ भी यह हमारी दुकान बेने लेक्षा आए लेकिन हम एक ही आदमी अगर लगा तार उस तरह के खाने को खाएगा चाइनीज हो चाहे कोई सब्सालू अंडा पुडी पराठा हो मैं देशी विदेशी में इसमें फरक जादा नहीं करता है विदेशी और भी खराब है चाइनीज और भी खराब है यह पक्का लेकिन फिर भी अगर आपन देखें तो जितना भी जितना भी यह तरह तरह के सॉसेज हैं जो कि नकली एक्स्ट्रेक्ट बेस्ट केमिकल बेस्ट टैक्निक पर बनते हैं सिंथेटिक बहुत सारी यह चीज़ें यह होते हैं और पी तरह-तरह के उसमें स्वाद के लिए चीज़ें मिलाई जाती है तो वह सब एक प्रकार का दूप्लिकेट सॉसेज यूज़ किये जाएं तो इसलिए आप उसको भी एक लिमिट में ही उप्योग करें और आती मातरा ना करें रोज में ना करें और उसका एक आधत ना बनाएं मजबूरी में ना खाएं आप सिर्फ कभी कभार दोस्तों मित्रों के साथ में परिवार क साथ में उसका किसी किसी दिन आप आनल ले सकते हैं बहुत बहुत आपको सबको धन्यवाद बहुत शुबका मनाएं और मैं अभी फिर से बहुत दिनों के बाद आपके समक्षो पस्तित्व हो इसकलिए में इस लंबे अंतराल के मैं शमा चाहता हूं लेकिन मैं अभी नई तैयारी से हूँ और मैं आपको बहुत सारा अच्छी चीज देने वाला हूं आप मेरे साथ रहें मेरे वीडियो को आप सपोर्ट करें उनको शेयर करें उनको लाइक करें और शेयर जरूर करें अपने मित्रों के साथ शेयर करें और मैं आपको भी विश्वास दिलाता हूं कि ये सब बहुत अच्छी याद्रा रहें धन्यवाद